आज में आप लोगों को एक-एक संधी करवाओंगी और एक-एक संधी के साथ उसका संधी विच्छेद भी साथ ही करवाओंगी इससे पहले मैंने अभी तक अगर जब भी आपको संधी करवाई तो पहले सारी संधी न कंप्लीट कर दी हैं उसके बाद मैं आपको संधी विच तो आज में नया एक्सपेरिमेंट करने जाओंगे यहां पर आप लोग मुझे बताईएगा कि आपको यह तरीका बैतर लगा या फिर पहले वाला तरीका बैतर है कि पहले सारी संधी पढ़ लें और फिर उसके बाद संधी विच्छेद सीखें आज में आपको एक-एक संधी यानि अब यह जो सिरीज हम करेंगे इसमें हम एक संधी पढ़ेंगे पहले अच्छी तरह से फिर उसका संधी विच्छेद करेंगे संधी विच्छेद के बारे में थोड़ी सी कुछ चीजें आपको जाननी है यानि हम जब किसी भी शब्द की संधी करते हैं तो उसके लिए हमको बेसिक क्या जानना चाहिए हमें उसका basic में हमें पता होना चाहिए तो हमें one विच्छेद का ग्यान होना चाहिए किसी भी शब्द का one विच्छेद कैसे किया जाएगा तो one विच्छेद क्या होता है ये भी एक नया topic आपको लोगों के सामने आ गया है और आपके exam में अब इससे question पूछे जाने रगे हैं तो एक नया और बहुत special topic है और बड़ा मज़िदार topic है तो one विच्छेद आपका क्या है ये आपको ध्यान देना होगा तो वैसे भी मैं कई बार इस पर बता चुकी हूँ और जिन लोगों ने one माला नहीं पढ़ी है उनको थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है संधी पढ़ते समय वन माला में हमें किस बात का ध्यान रखना चाहिए यानि उसका हमारा concept बेसिक है जो हमें ध्यान में रखना चाहिए तो वो है हमारा की जो हमारे स्वर हैं वो किसी वियंजन के साथ किस तरह से मिलते हैं स्वर वियंजन के साथ कैसे आके उच्चारण प्रदान करते हैं उनकी मात्राएं यानि स्वरों की मात्राओं की पहचान होनी चाहिए अगर किसी वियंजन पर कोई मात्रा लगी हुई है तो हमें ये पता होना चाहिए कि इसका वास्तविक रूप क्या होगा अगर हमें इतनी knowledge है तो फिर हम संधी आसानी से कर पाते हैं क्योंकि जो संधी है वो शब्द निर्मान का एक part है या हम कहें कि जब हम शब्द निर्मान पढ़ते हैं तो शब्द निर्मान के अंदर संधी पहला बाग कहें या पहला पार्ट करें, जो भी हम इसे कह सकते हैं, शब्द निर्मान चार प्रकासे होता है, जिसमें हम संधी, समास, उपसर्ग और प्रत्य इनका प्रियोग करते हैं, तो संधी उसी का बाग है, और शब्द निर्मान क्या होता है, शब्द निर्मान होता है, जब हम वर्णो को एक जगह रखते हैं, एक जगह रखने के बाद उनमें सार्थक अर्थ प्रदान करते हैं, या फिर उनमें सार्थक अर्थ आ जाए, वो ही हमारा शब्द निर्मान क्यलाता है, तो पहले हम वर्ण पढ़ते हैं, फिर वर्ण के तुरंत बाद हम शब्द निर्मान पढ़ते ह है उसी का हिस्सा है हमारी संधी सभी लोग आ चुके हैं हम लोग सुरू करते हैं तो शुरुआत करेंगे समझते हुए ध्यान दीजेगा आपको मैं कोई भी चीज पढ़ाती हूं तो आपको पहले यह फोकस कराती हूं कि आपको अपनी परिभासा पर ही फोकस करना है यानि आ क्या समझते हैं यानि संधी से आप क्या समझते हैं या संधी की परिभासा आप क्या लेते हैं तो जल्दी से फटाफट से बताईए तब तक मैं आप लोगों की एक-दो कमेंट देखती हूं जल्दी से मुझे बताईए कि आप संधी की परिभासा के अंदर क्या लेते हैं अगर मैं आपको एक्जाम के नाम पर कोई चीज बताऊं या यह कहूं कि यह TET का है, यह UPSI का है, यह MPSI का है, अगर इस तरहिके से मैं आपको अलग-अलग क्लासिस दूँ यह सारी चीजे तो यह सिर्फ और सिर्फ ना एक छलावा है और कुछ नहीं है, आपने बहुत अच स्टाफ बता रहा था कि जैसे फॉन कॉल आती है स्टूरेंट की बुक्स के लिए, तो वो कहते हैं कि हमें पर्टिकुलर इस एक्जाम के लिए चाहिए, हमें सारा नहीं करना, तो मुझे एक बात समझ नहीं आती, वर्ण माला अगर सारे एक्जाम में वर्ण माला पूछी तो सारे एक्जाम की वर्ण माला तो एक ही होगी ना, अब अगर मैं एक ही किताब पर आप खुद ही सोचे जो किताब मेरे पास है, जिससे मैं आप लोगों को दिखा दूँ यह किताब मैंने आप लोगों की टिया किया है, जो आपके हर एक्जाम को कवर करेगी, लग लग यह आपकी बुक है, जिसे नाम दिया है, हस्त लिखित क्लास नोर्स, इसमें 1, 2, 3 पॉइंट करके दिया है, इसको 1, 2, 3 इसलिए दिया है, क्योंकि हिंदी को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, आप किसी भी पार्ट से शुरुआत कर सकते हैं, जो टॉपिक एक दू किसे लिखी हुई हैं, कुछ लिखनी पड़ती हैं, लेकिन यह वाली कम्प्लेट बुक है, यह वह यह बुक है, जो आप लोगों के पास PDF है, आधा अधूरा जो PDF है, जिसे मैं आपको कहती हूँ, यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, कुछ है अपने हाथ से लिखना है, तो आपको यकीन होगा कि हाँ, इसमें UPSI के लिए है, अगर मैं इसी बुक का मैटर अंदर जो भी कुछ है वैसा है का वैसा ही छोड़ दूँ और उसके ऊपर यह यूपी टैट या मतलब सी टैट या यह सारी चीजें अगर मैं लिख दूँ तो आपको तब यकीन होगा, अग तरह के छलावे में आप लोग मत आईए, कई बार मुझे बहुत लोग यह सला देते हैं कि निधी आप बहुत जादा सचाई को लेके चलती हैं, क्यूं समझाने की कोशिश करती हैं स्टूडेंट को, एक ही बुक से दो बार पैसे लिए जा सकते हैं उनको स्टूडेंट को ऐसे कहके कि यह इस एक्जाम का है, यह उस एक्जाम का है, लेकिन फिर भी देखिए, मैं एकदम सचाई आपको बताती हूँ, अगर आपको कोई सिक्षक यह न समझा सके, कि यह जो आप पढ़ रहे हैं, यह आपके किस-किस एक्जाम में आपके लिए यूज टू रहेगा, तो फिर वो सिक्षक नहीं है, मैं आपको बार-बार एक ही बात कहूंगी, कोई भी टॉपिक है जो आप पढ़ते हैं, आपको जैसे वर्ण माला है, या फिर जैसे संधी है, आज में जो संधी आपको पढ़ाऊंगी, आप यह बताएं, कि आज हम जो संधी पढ़ने वाले ह अब चाहें ये UPSI में हो, चाहें UPSSCC में हो, चाहें ये मध्यपिदेश, यानि जो SI होता है, MP का SI होता है, या MP का PCS होता है, या TET होता है, या CTET होता है, आप सभी बताएं, क्या सब में संधी अलग-अलग होता है, क्या, नहीं न, सब का संधी एक ही होता है, तो अगर मै कि यहां पर आपको common संधी कहके पढ़ाऊंगी, तो क्या आप लोग अपने अपने एक्जाम के लिए उसे तयार नहीं कर सकते, जिसको SI देना है, वो SI के लिए, जिसको AAAC का देना है, वो AAAC के लिए, जिसे TAT का देना है, या किसी और एक्जाम का देना है, तो आप समझ गये न, बात को आप समझे, रोज-रोज में एक इसी तरह के question को face करती हूँ, कि आप exams के पिछे पढ़े रहते हैं, exam के नाम के पिछे पढ़े रहते हैं, आप जड़ में जाएए, आपको क्या चाहिए, आपको जो चाहिए, आप वो चीज लिजिए, अब exam तो आपको देने ही है सारे, चलिए, हम ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे, तो मैंने आप लोगों से पूछा था, पता नहीं, आप लोगों ने कमेंट किया भी है या नहीं किया है, क्या आप लोगों ने कमेंट किया, संधी के बारे में जो मैंने पूछा था, अचाहे, कुछ बच्चों ने बताया भी है, दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होता है, एक ही विद्यारती ने कई बार ये रिपीट किया है, और तो किसी ने बताया नहीं है, शायद आगे बताया भी हो, तो दिख नहीं रहा इसमें, ओके ठीक है, आप लोगों ने कहा कि दो वर्णों के मेल से, चलिए, मैं यहीं पर आपकी जो बात है, दो वर्णों के मेल की जो हमने बात करी है यहां पर, हम इसी चीज़ को देखते हैं, अब मुझे यह बताईए, कि क्या आपने जो यह वाली बात कही है, हाला कि मेरा इसमें इस परिभासा को लेके, कोई विवाद खड़ा करना नहीं है, बट मैं आप लोगों को यह बात समझाना चाहती हूँ, कि यह परिभासा जो है ना, यह सौट रूप है, और यहां पर और लिख दिया, इन लोगों का, इनका मेल हुआ, तो क्या यह संधी कहलाएगा, नहीं, यह संधी नहीं कहलाएगा, अब आप जड़ से समझने की कोशिश करिएगा, लास्ट में मैं यह नहीं सुनूं, कि बाद में आप एक-एक शब्द मेरे सामने लेके आ रहे हैं, और कह रहे हैं, इसमें कौन सी संधी है, आप मुझसे नहीं पूछेंगे, मैं आप से पूछूंगी, कि इस शब्द के अंदर कौन सी संधी है, और आप लोग बताएंगे, इसलिए आपको आप कमेंट्स थोड़ी देर के लिए बंद करिये, बाद में मैं फिर बोलूँगे आप से की कमेंट्स करिये, तब आप बताएगा, ठीक है, तो अब मुझे बताएगे, कि अब यहां पर आपको समझना है, सिर्फ दो वर्ण के मेल की बात नहीं है, ये दो वर्ण आए कहां से हैं, हम ये भी जानना है, तो ये जो दो वर्ण के बात की है हमने, यानि यहां पर, अब हम सीधी सिंपल सी पहले लिखते हैं, हमारी संधी की परिवासा कहती है कि यदि दो वर्णों का, हमने कोई दो वर्ण लिए और ये दो वर्ण कहां से आएं आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा दो वर्णों के मेल से उत्पन्य विकार ये जो उत्पन्य विकार है और इस विकार का मतलब होता है परिवर्तन ठीक है परिवर्तन मतलब जो बदला हुआ रूप है अब आपको संधी की इस बात को इस परिभासा पर फोकस करना है बले मैं बार-बार एक ही चीज पर जिस पर स्ट्रेस दे रही हूँ न उसी को समझने की कोशिश करना तो सबसे पहले संधी मतलब परिवर्तन ये बात अपने दिमाग में समझ लीजिए अगर परिवर्तन हो रहा है तो उसमें संधी है और अगर परिवर्तन नहीं हो रहा है तो उस शब्द के अंदर कोई संधी नहीं होगी यह बात अच्छी तरह से समझ लीजेगा, अगर परिवर्तन दिखाई देगा, तभी संदी होगी, अब बात करते हैं, यह जो हमारे दो वर्ण कह रहा है, यह दो वर्ण आए कहां से हैं, यह दो वर्ण आते हैं, दो शब्दों से, दो सार्थक शब्द, ठीक है, ध्यान दीज दो सार्थक शब्द उनके वर्ण लेते हैं और तब संधी करते हैं, तो उनके वर्ण कैसे होते हैं, तो एक फॉर्मूला आपको लिखना है, यह परीभासा आपके दिमाग में है, नोट डाउन करना चाहते हैं, आप नोट डाउन कर ले ना, तो यह तो आपको याद ही है, इसमारे सामने जो प्रत्थम शब्द है प्रत्थम शब्द का अंतिम वण अब उस रहसे को बता रही हूं जो दो वणों की बात करते हैं वो दो वण होते कौन-कौन से हैं तो प्रत्थम शब्द का अंतिम वर्ण किसके साथ मेल करता है द्वितिये द्वितिये वर्ण का प्रथम वर्ण यह है आपकी संधी का यह फॉर्मूला ठीक है प्रथम शब्द का अब आपको यहां पर ध्यान देना है प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण जब भी मैं कभी आगे आपसे कहूंगी कि अंतिम वर्ण कौन सा है तो अंतिम वर्ण में आपको प्रथम जो शब्द है उसका अंतिम वर्ण बताना है और जब मैं कहूंगी कि प्रथम वर्ण कौन सा है तो द्वितिये शब्द का प्रथम व उत्पन होता है जो भी परिवर्तन आएगा जो भी चाहे वो हमारी कौन सी भी संधी हो सुर संधी हो विएंजन संधी हो विसर्ग संधी हो या कोई भी संधी ठीक है तो जो भी विकार यहां पर आएगा वही हमारी यानि फिर यह प्रॉसेस हमारी क्या कहलाएगी संधी कहलाए अगर यहाँ विकार उत्पन नहीं हुआ, दो बरणों के आपस में मिलने से, अगर यहाँ कोई विकार उत्पन नहीं होता है, तो फिर इसके अंदर कोई संधी नहीं होगी, ये बात ध्यान रखेगा, ठीक है, तो यहाँ पे हमें पता चल गया, अब हम इसका एक उधारन ले लेते हैं, छोटा सा उधारन समझ लेते हैं, किस चीज को समझने के लिए अंतिम वर्ण और प्रथम वर्ण, ध्यार रखिए मैंने आपको पहले ही कहा था कि संधी के लिए आपको वर्ण विच्छेद आना चाहिए, तो वो वर्ण विच्छेद का ग्यान आपको इसलिए होना चाहिए, ताकि आप उसका अंतिम वर्ण निकाल सकें, और प्रथम वर्ण निकाल सकें, ठीक है, चलिए, जैसे हमने बहुत सिंपल, आप कई बार इस चीज को पढ़ चुके हैं, मैं वही यहाँ पर होते हैं, वो इस देशी से बैठते हैं, कि सामने वाला जो भी बता रहा है, वो कुछ ऐसा बताए, कुछ ऐसा करें, जिस पे मैं कुछ कमिया निकाल सकूँ, या मैं उसमें कुछ कमी खोज सकूँ, तो वैसे जो स्टूरेंट या वैसे जो लोग हैं, तो वो क्या बोलते हैं अक्सर कि ये तो किसी कोई पता हिम प्लस हो गया हिमाले हो गया भाई हमको पता है सब को पता है मैं जानती हूं मेरे सारे विद्यार्थी इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि हिम प्लस आले बराबर हिमाले होता है इसमें मैं क्या नया बता रही हूं तो वो जो मैं नया आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ, वो उस चीज के लिए बताने की कोशिश कर रही हूँ, जब आगे चलके आप जैसे अत्यधिक जैसी शब्द के अंदर संधी कोजने की कोशिश करते हैं, तो वो कहां से निकलता है, यानि एकदम सरलतम स्टैप से हमें जटिलतम तक जा होगी वच नहीं हиновने पूर चलो जो मैथ होता है उसको कहीं ए कि आपखको उसी तरह से तैयारी करनी होगी अगर संदी को जिंद्धी भर के लिए आपे पढ़ते हैं संदी को कि आप संदी के रूल या संदी के नियम को समझने की वज़ा है आप संदी के जो 1500 जो उसके उधारण दिए हुए हैं उन्हीं को रठते रहते हैं, इन प्लस आले, छातर प्लस छातरावास, या जैसे छातर प्लस आवास, छातरावास हो गया, या नदी प्लस इस नदीस हो गया, अब इसी तरह से इनको पढ़ते आए हैं, हर एक यहां पे आपको क्या देखना है दिल्कुल सिंपक्ल लिया आपको यहां पे कहोजना है कि हम का उंतिम और आप लोग में मेरे को जल्दी से हम का उंतिम बता दीजिये ऑन थोड़े से देर मेरे साथ तालमेल आप बेठाने के कोशिच करिये हलाकि हमारा live 10 second पीछे चलता है तो मुझे उतना wait करना पड़ता है आप लोग मुझे बताइए कि यह जो मैं है यानि जो him है इस him का अंतिम वर्ण क्या है आप क्या मानते हैं कि इसका अंतिम वर्ण क्या होगा यह जल्दी से आपको बताना है तब तक मैं इसका प्रथम वर्ण ले लेती हूँ आप लोग मुझे अंतिम वर्ण बताइए प्रथम शब्द का और मैं तब तक दुतिय शब्द का प्रथम वर्ण लिख लेती हूँ तो दुतिय शब्द का प्रथम वर्ण यहाँ पर क्या है आ है ठीक है और अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारा जो प्रथम शब्द है इसका अंतिम वर्ण क्या है और आप लोगों की कमेंट में बिल्कुल इक्वल मुझे बिल्कुल यह भरोसा था आप लोगों पर कि आप लोग यही कहेंगे आदे लोग कह रहे हैं मैं आदे लोग कह रहे हैं तो आप मैं सबसे पहले ये जानना चाहूंगी, जो विद्यार्थी मैं कह रहे हैं, उनको ये अंतिम वर्ण यानि मैं कैसे दिखाई दे रहा है, आप ये पताई है, इससे पहले मैंने वर्ण माला आप लोगों को पढ़ाई है, उसमें आपको बताया है कि हमारा कोई भी जो होता है, उस शब्द के अंदर हमारे स्वर और वियंजन आपस में जुड़े होते हैं, और कल भी हमने इस चीज़ पर बात करी थी, कि हमारा जो एक स्वर है, जिसे हम आ कहते हैं, उसकी कोई मात्रा नहीं होती, तो आपको पता है, और जब उसकी मात्रा नहीं होती, तो हम कै पहसे पह domains करते हैं कि किसी वर्ण में वह लगा है, तो उस वर्ण के नीचे का हलंत हट जाता है, अब आपको पता है है, म स्लाविनि का हलंत हट चुका है, तो आपको ये पता है कि इस म के अंदर दो वर्ण हैं, एक व्यंजन और एक स्वर, तो अंतिमवर्ण क्या हुआ अंतिमवर्ण आ हुआ ना आप देखो जिन भी विद्यार्थियों ने इसका आंसर आ मा दिया था आप सबसे जादा ये समझ लीजिए कि आपके बेसिक में आपके जड़ में बहुत जादा प्रॉब्लम है आपको इस बात को समझना पड़ेगा इसको ध्यान में रखना पड़ेगा अगर जड़ में प्रॉब्लम है तो फिर संधी सीखना बहुत मुस्किल हो जाएगा नहीं तो अगर आपने इसकी जड़ को समझ लिया तो ध्यान रखिएगा एक ही बार संधी पड़ेंगे जिंदगी भर याद रहेंगी आपको सारी च में कॉशन भी पूछा जाता है अगर आपसे यह पूछ लिया गया कि हिम जो है वो कौन सा कारांथ है तो आप बताएंगे यह अकरांथ है अकरांथ मतलब इसका अंतिम वर्ण क्या है और तो यह भी आपके एक्जाम में कॉशन पूछा जाता है ठीक है छोटे-छोटे कर्टा और बड़ा आ यह दोन Aha बनाते है यह बड़ा आ बना देते हैं अब जब हमने इसको बाहर निकाला न तो यहां पर जो हमारे पास बाकी जो शब्दबाचे वह इतना बचेगा यह बच जायेगा बस इतना और फिर हमने इसको यहां पर उतार दिया शब्द में, यानि यह जो दोनों इन वर्ड ने मिला के यहां पर क्या किया? परिवर्टन किया इसमें क्या हुआ? विकार हुआ यही विकार क्या है संदी कहलाएगा जब यहां से निकाला था तो बस इतना बचा था अब आपको पता है यह जो A है इस मा को पूरा कर देगा अब ये मा क्या हो जाएगा ये पूरा हो जाएगा मा किस तरह से आ लग जाएगा इसके साथ और बचा हुआ यहाँ पर हमने लिख दिया और बचा हुआ लास्ट में लिख दिया और इस तरह से आकर ये जो हमारा शब्द बनता है नया है तब यह बनता है ठीक है और यही इसके अंदर हमारी क्या है संधी विदी लगी है अभी आप यह कहेंगे कि मैं यह और आ बनके आ बनाएं कब-कब आ बनेगा कब-कब बड़ी बनेगा तो हमें यह वाली चीज अभी नहीं सीखने अभी तो हम सिर्फ क्या सीख रहे थे संधी की उस प्रॉसेस को सीख रहे थे संधी की यानि संधी हमारी होती कैसे है हमें उसको आगे करना कैसे है तो यह वाली बात आप लोगों को समझ में आई या नहीं जल्दी से मुझे बताइए कमेंट करके इतना आप समझें कि नहीं कि यह कैसे बनेगा मैं, प्लीज वीडियो का आफ लाइन भी अपलोड कीजिये, मैं बाद में वाच करूँगी देखो संगीता, आप जैसे यूट्यूब पर आप देख सकते हैं, बाद में दे सकते हैं, अगर आप लाइव क्लास नहीं देख पाते हैं और अगर मानलो आप जैसे मेरा जो एप है, उसमें अगर देखना चाहते हैं, तो आप उसमें भी देख सकते हैं, निधी अकेडमी नाम से मेरा एप है, तो आप उसे देख सकते हैं कि चलिए नीतु सिंग सौरी सौरी ए अब अच्छा आपने गलती से मैं लिख दिया होगा ओके चलिए समझ में आ गया आप लोगों ने यस कहा है आगे बढ़ते हैं अब हम सुरुवात करते हैं नौट डाउन कर लीजिएगा एक बात बता देती हूं आपको जब आपके सबसे पहले महत्पून चीज आपको एक्जाम के साफ से समझनी है जैसे हमरे बहुत सारे विद्यारती होते हैं जो अकसर इस बात को मुझ से पूछते हैं कि मैं हमको पता है संधी पढ़नी है लेकिन संधी में कितना कम पढ़ना है यह वाली चीज बता दो तो आप लोगों को वही चीज बता रहे हूं है ध्यान रखिए का गोह और से गौर करने वाली बात है संधी आपको परिशान कर सकते हैं। लेकिन आप समार्ट तरीके से संधी को याद कर सकते हैं ताकि संधी में आने वाले हर कोशन को आप सॉल Dal कर सके हैं हम जब बात करते हैं संदी के प्रकार की तो हमें पता है संदी हमारी तीन प्रकार की होती है आप अच्छी तरह से जानते हैं इस चीज को आपको रटा दिया गया है बहुत सौट सौट में आपने इन सब को पढ़ा है कौन-कौन सी संदी होती है स्वर संदी होती है और विसर्ग संदी होती है, हम जानते हैं स्वर संदी हमारी वो है जो स्वरों के मद्धे होती है, या हम कहें कि अंतिम वर्ण और प्रथम वर्ण दोनों पर ही स्वर होता है, या फिर हम कहें कि स्वर का मेल स्वर के साथ होता है, वही हमारी क्या कहलाती है, स्वरसंदी क्यलाती है उसी तरह से हम वियंजन की बात करें तो वियंजन का मेल स्वर से या स्वर का मेल वियंजन से या वियंजन का मेल वियंजन से जब होता है तो वो हमारी क्या क्यलाती है वियंजन संदी क्यलाती है और जब हम बात करें विसर्ग की तो हम कहते हैं कि विसर के बाद अब हम यहां एक बात यह देखते हैं कि हमारे एक्जाम में पूछा किस तरह से जाता है तो ध्यान दीजिए अगर हम अपनी संधी के कॉश्चन को परसंटेज में बाटने की कोशिश करें तो हमें पता चलता है कि 70% कॉश्चन हमारे सिर्फ और सिर्फ स्वरसंदी से आते हैं और 30% के अंदर हमारी यह दोनों संधी रहती है most important बात है यह आपके लिए वियंजन संधी और विसर्ग संधी में जो हमारे एक्जाम में कॉश्चन आते हैं वो 30% ही इनका दायरा रहता है और 70% हमारे स्वर का रहता है इसका मतलव हमें यह पता चलता है कि स्वरसंदी हमारे लिए most important है यानि हमें जो focus करना है वो किस चीज़ पर focus करना है स्वरसंद की तो स्वरसंदी हमारी 5 प्रकार की होती है 5 प्रकार की मानी जाती है कौन सी दीर्ग स्वरसंदी गुण स्वरसंदी वृद्धी स्वरसंदी यन स्वरसंदी और अयादी स्वरसंदी यह 5 प्रकार की होती है और अगर हम इन 5 प्रकार में भी उस percentage को देखें कि हमारे एक्ज हम आप इसको स्वरसंदी को 100% माल ले तो इसमें 70% जो question आपको पूछने को दिखने को मिलते हैं वो दीर्ग संदी और गुण स्वरसंदी से दिखने को मिलते हैं और इसके बाद जो यह तीन बचती हैं इनमें लगबग हमारा 30% के आसपास question हमारे exam में होते हैं तो एक दूसर की बात और महतपून हमारे लिए जो समझ में आती है वो यह आती है कि हमारी जो स्वरसंदी की दो संदी है दीर्ग संदी और गुण संदी यह हमारे लिए बहुत जादा most important होती है most most important होती है अब हम यहां पर अगर गुण संदी और दीर्ग संदी की बात करें तो ध्यान र आपकी दीर्ग संदी और गुण संदी है तो इन से यानि अब आगर हम बात करें तो टफ वाली तो वो उपर वाली टफ होती है ठीक जो हमारे एक्जाम में ना के बराबर आती है पर हमें पढ़नी तो है एक्जाम में आ गई तो दूसरी चीज इनका कहां महत होता है तो इन बाकी संदी का जो महत्व है वो हमारा जो वरतनी शुद्धी करण या फिर वाकी शुद्धी करण की हम बात करें तो वाकी शुद्धी करण में भी वरतनी शुद्धी करण करके ही जो होता है तो कई बार हमारे ऐसे शब्द हमारे सामने आ जाते हैं या फिर दूसरा महत्व इनका होता है जब हम लिखते हैं ना जब हमारी लेखनी में हम लिख रहे हैं उस समय जो हम से गलतियां होती हैं बहुत सारे शब्दों को लिखने में तो जब हम संधी को एक बार करते हैं तो हमें वो सारी चीजे न समझ में आ जाती हैं उसमें और हमारे लिए आसान हो जाती है हिंदी पढ़ना इसलिए हम बाकी संदी को भी उतना ही महत्व देते हैं चलिए अब हम शुरू करते हैं इसके बाद चलिए आप लोग वैसे न बहुत जादा कमेंट्स करते रहते हैं पता नहीं मेरी बातों को ध्यान से सुनते भी हैं या नहीं चलिए आप लोग तारीफ में बहुत अच्छे अच्छे शब्द लिख रहे हैं, आप सभी लोगों को तहे दिल से सुक्रिया, आप लोग मुझे बहुत प्यार करते हैं, इस चीज के लिए मैं भगवान का सुक्रिया आदा करती हूं, आप लोग मुझे पसंद करते हैं, मेरी चीजों को पसंद करते हैं, मेरे पढ़ाने के तरीके को पसंद करते हैं, तो ये इन सारी चीजों के लिए मैं आपका और उस इस्च्वर का जिसने आप सभी को मुझे हम सब को बनाया है, उन सब का हम तहे दिल से मैं सुक्रियादा करती हूं, कि मुझे इस काबिल बनाया है कि मैं यहाँ पे आप लोगों को कुछ पढ़ा सकती हूं, ठीक है, और बस एक बार आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, अब हम आगे सुरू करते हैं, तो यह वाली बात आप लोगों को समझ में आई कि नहीं, यस या नो, बताईए जल्दी से मुझे कमेंट करके, कि आपको यह बात समझ में आ गई ना, कि किस चीज को हमें कितना फोकस करना है, ठीक है, चलिए, आगे देखते हैं, अब सुरुवात करते हैं, अपनी सुवरसंदी से, सुवरसंदी में मैंने आपके बारे कुछ लिख दिया है, चलिए, बैसे ही मैं सच बताऊ ना, बीच-बीच में जब मैं पढ़ाती हूं और पढ़ाते समय कमेंट्स देखना, यह मेरे लिए बड़ा ही टफ टास्क लगता है, कई बार मैंने महसूस किया, इससे पहले जब मैं कभी पढ़ाती थी, तो मैं कमेंट आप लोगों की बंद कर देती थी, और सिर्फ और सिर्फ पढ़ाती थी, और आप लोगों से बात नहीं करती थी, तो उस समय बहुत सरे विध्यारती नाराज रहते थे मुझसे, कि मैं मैं आप तो सिर्फ पढ़ाती हैं, आप से बात ही नहीं करती, बड़ सच करूँ, अब प्रैक्टिस कर रही हूँ, यह कोशिश करने की, कि मैं आप लोगों की कमेंट्स लेते हुए, और उतनी ही मानदारी से पुरी फोकस करके पढ़ा भी सकूँ, चलिए, तो हम सुरू करते हैं, अब सुरू बात करते हैं, आप ना मैं आप लोगों की क पात, जब स्वर्वर्ण का मेल होता है, और उससे जो विकार यानि जो परिवर्तन उत्पन होता है, उसी को हम क्या कहते हैं, स्वर्संदी कहते हैं, स्वर्संदी हमारी पांच प्रिकार की, हमने अभी पढ़ा, जिसके अंदर दीर्ग स्वर्संदी, गुन स्वर्संदी, व आगे बढ़ते हैं, अब शुर्वात करते हैं, सबसे पहले हम अपनी दीर्ग स्वरसंदी की, दीर्ग स्वरसंदी हमारी क्या होती है, जैसा कि नाम है, नाम से पहचानने की कोशिश कर लीजिएगा इसको, दीर्ग मतलब बड़ा, ठीक है, अब इसमें रिजल्ट जो आता है, वो बड़ा ही आता है, अब इसको हम देखते हैं, लिखते हैं, यहाँ पर आप परिभासा लिख लीजिए, साथ की साथ, नोट डाउन कर लीजिएगा, मैं यहाँ परिभासा लिख रही हूं इसकी, जो हमारी दीर्ग स्वरसंदी है, इसमें क्या होता है, जब किसी, जब कि जब किसी लगू या दीर्ग सजाती है, लगू या दीर्ग सजाती है, वण का मेल किसी लगू या दीर्ग सजाती है, वर्ण, अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा, आप वर्ण के इस्थान पर स्वर भी लिख सकते हैं, मैंने सिफ वर्ण लिख दिया है, आप चाहो तो स्वर्भी लिख सकते हो, इसमें कुछ ऐसा नहीं है, जब किसी लगू या दीर्ग सजाती है, वर्ण का मेल किसी लगू या दीर्ग सजाती है, वर्ण से होता है, तो उत्पन्य विकार, तो उत्पन्य विकार दीर्ग वर्ण होता है, अब देखो, आपको समझना है परिभासा को, और उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम दीर्ग सवर्ण संदी कह देते हैं, इसको समझना है, थोड़ा समय से छोटा कर लेती हूँ, लिखने में थोड़ा बड़ा किया है, आप लोगों को दिख रहा होगा, चलिए, देखिए, यहां पर मैंने आपको बताया, अब इसमें आपको इस चीज को समझना है, दो पॉइंट परिभासा को समझने के लिए भी हमेना गौर से उसे देखना पड़ता है, यहां लिखा है लगू या दीर्ग सजातिये वर्ण, और फिर किसी लगू या दीर्ग सजातिये वर्ण से, और जब इसका उत्पन विकार होता है, तो वो कौन सा होता है, दिर्ग होता है, तो अब आपको इसको समझना है कि यह लगू या दीर्गा से क्या कह रहा है, तो सबसे पहले हम अपने स्वर की बात करते हैं, हमारे पास स्वर कितने हैं, तो हमें पता है हमारे पास कितने स्वर हैं ग्यारे स्वर हैं जब हमने पढ़ाए कौन-कौन से वो हमारे साबने हैं तो यह हमारे ग्यारे स्वर होते हैं और इनी के अंदर हमारी जो ये पाँचों स्वयर्डी ऐंगे ये रहेंगे अब दिखिये यहांपर समझ लीजे अब बात हमसे करीए लगू या दीर्ग सजातिया सजातिय का मतलब होता है सेम जाती के सेम जाती के मतलब एक जैसे तो अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि सजातिय हमारे कौन-कौन से वर्ण हैं तो हमें यह पता चलता है कि यह तो हमारा इसमें लगू और दीर्ग एक जोड़ा तो यह हो गया लगू या दीर्ग का दूसरा जोड़ा E और E यह हो गया हमारा इसके अंदर लगू और दीर्ग है और फिर हमारा यह O दूसरा जोड़ा यह हो गया जिसके अंदर लगू और दीर्ग है बाकी जो हमारे बचे इनके अंदर लगू या दीर्ग नहीं होता यह दीर्ग दीर्ग होता है तो फिर हम इस संदी से यानि इस रेणी से इनको बाहर कर देंगे जिसमें लगू और दीर्ग नहीं पाया जाता हमारे सामने जो दीर्ग संदी है उसके तीन स्टेप आ गए या तीन पॉइंट आ गए ठीक है तीन फॉर्मूले अब इसमें क्या होता है लगू या दीर्ग यह दोनों आपस में मिलेंगे तो इनका जो विकार होगा वो बड़ा होगा यह आपके एक्जाम के लिए फॉर्मूला बन गया सौट ट्रिक ध्यान रखिएगा विस्तार में पढ़ने के बाद सौट ट्रिक हम अपने आप निकालते हैं कोई यूट्यूबर हमें नहीं बता नहीं है आप अपना ही बना सकते हैं ठीक है तो यह फॉर्मूला आपके दिमाग में होना चाहिए इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं कितने पॉइंट हमारे सामने हो गए एक रूप यह दूसरा रूप यह और तीसरा रूप यह इनको हम अच्छी तरह से और विस्तार से समझते हैं मैं आगे बढ़ती हूँ नोट्डाउन आप करते रहेएगा ये जो हमारा पहला रूप है अगर हम इसको विस्तार से देखें तो हम ये देख सकते हैं कि कि किसी ऐ या आ का मेल किसी आ या ऐसे होता है तो उत्पन्य विकार हमारा क्या होता है, दीर्ग होता है अगर हम इसे और भी विस्तार से लिखना चाहें, यानि हम इसको और भी विस्तृत करें, फैला कर देखें, क्या कोई प्रब्लम हो रही है नेट में मुझे कुछ ऐसा ही लग रहा है अनूप याद अब संधी में नहीं होता आपने कोशन बिल्कुल सही पूछा है मैंने अकसर लोगों को देखा है जो क्या है कि हिंदी की संधी में संस्कृत संधी को भी बताते हैं तो वैसी चीजों से बचना चाहिए आपको आपको यह पता होना चाहिए कि हम यहां पर हिंदी व्याकरण पढ़ कि इसके अंदर कौन-कौन से रूल लगेंगे यानि हमारी हिंदी के अंदर कौन-कौन से नियम दिये गए हैं तो हमें हिंदी के नियम पढ़ने चाहिए सिर्फ ठीक है इसलिए ध्यान दिजिएगा आचा यह सतीस कहरे मूलसवर कितने होते हैं सतीस जी जानते हैं एक बात क कि एक कहावत है, एक लोकोक्ती आती है गाओं में, गाओं के लोग अक्सर इसको प्रियोग करते हैं, आपने सुना होगा, अपने ममी पापा से कहा है कि अंधा गावे, भैरा बजावे, ताल कहां से आवे, आप समझे इसको, ये लोकोक्ती है, बोली में आपको इसे बुलाए कि अंधा गावे, अंधा गा रहा है, और भैरा बजा रहा है, जिसको सुनाई नहीं दे रहा है, तो ताल कहां से आवे, तो गाने और बजाने की ताल कैसे आएगी, अब या जानते हो, मैंने ये कहावत यहाँ पर क्यों बोली है, ये कहावत मैंने यहाँ पर उन विद्यार कुछ और ताल मेल बिगड जाएगा। आप अपना तो ताल मेल बिगाड़े हुए हैं, साथ यू साथ मारी क्लास का महल भी बिगाड देते हैं। और वी विध्याथीों का ताल मेल बिगड जाएगा। तो इसलिए किरप्या करके मेरे प्यारे-प्यारे VIG्यारिपियों, अग ठीक है, live chat box जो अभी चल रहा है, वो अभी की problem के लिए है, जो हम सामने पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो ये चीज़ आप समझें, तो आप इसको समझें, मैं आपको कह रही थी कि इसको हमें पूरा विस्तृत और करके देखना हैं, तो ये हम को क्या कहता है, कि यदि किसी छोटे आका मेल, हम किसी छोटे आसे करेंगे, तब भी, या हम किसी बड़े आका मेल, किसी बड़े आसे करेंगे, तब भी, या फिर किसी बड़े आका मेल, हम किसी छोटे आसे करें, तब भी, या फिर किसी बड़े आका मेल, हम किसी छोटे आसे करें, तब भी, यानि इन चारों condition में से किसी में भी जब भी हम इसका प्रयोग करेंगे हर बार इसका जो result है वो क्या आएगा दीर आएगा समझ गए ना आप यानि यह जो हमारे सामने condition रखी है जो हमने formula लिखा है यह हमारी sort trick है याद रखिएगा यह क्या है हमारी sort trick है इसका प्रयोग यानि हम कब करेंगे जब हम इन सारी चीजों को समझ लेंगे अब हमने यह अंदर तक जान लिया यानि इस से नीचे और कहीं नहीं जाएगा आपको यह चार condition मिलेंगी जहां भी मिलेंगी कहीं पर भी मिलेंगी यह चार condition मिलेंगी और आपको यह पता है कि हर बार result जो है वो हमारा क्या होगा दीर्ग ही होगा बड़ा ही आएगा हम सिर्फ एक की बात कर रहे हैं आप लोगों को समझ में आई न यह वाली बात अब हम उधारन लेते हैं अच्छी तरह से उधारन को समझने की कोशिश करते हैं अब देखिए जैसे हम बात करें हाला कि यहां पर मैंने इसको लिखाया मैं इसको थोड़ी देर के लिए बंद कर देती हूं यह क्या आया है अब यहां पर आप समझे हमारे सामने दिया है एक शब्द उधारन हमने लिया शब्द हमारे सामने महा प्लस आत्मा मैं जानती हूं आपने एकदम से इसको कहा होगा कि यह क्या है महात्मा ठीक है मैं आच्छी तरह से जानती हूं आप लोगों को आता है आप लोग जो है इसको अभ्यास करिए मेरे साथ अभी यह छोटा करना है एक विद्यारती लिख रहे है मेडम फास्ट पढ़ाईए देखिए मैं फास्ट पढ़ा सकती हूं करने के लिए लेकिन आज आप न सीखने आए हैं आप मुझे बताईए अगर आप सीखने नहीं आए तो मैं फास्ट पढ़ा देती हूं कोई दिकत नहीं लेकिन अगर आप सच में ही सीखने आए हैं तो मुझे मेरे तरीके से पढ़ाने दीजिए प्लीज क्योंकि फास्ट पढ़ाने की चलते में आप कुछ नहीं सीख पाएंगे अब आपको चलना कैसे है मैं आपको बता रही हूं आपको इस फॉर्मूले पर ही चलना है जितने भी हम शब्द लेंगे अन्तिम वन इसका चुनना है अन्तिम वन क्या है आप लोग जानते हैं कुछ लोग कमेंट्स भी लिख रहे हैं पक्का मुझे पता है यह मेरे विद्यारती रहे होंगे इन्होंने पढ़ा होगा जरूर कि अब मैं क्या कहेंगी कि अन्तिम वन क्या है अन्तिम वन है इसका आ और प्रथम वन क्या है तो प्रथम वन भी हमारे सामने क्या है आप आपको पता ही जब हमने अंतिमवड निकाला तो यहां पर बचेगा क्या हमारे पास बचा मैं है अब इसमें ना हलंत लगाईंगे मैंने इससे पहले जो आपको हलंत वाली चीजें जो सिखाई है वो इसलिए सिखाई है ठीक है तो अब आपको पताए कि हमने जब इसमें से आ निकाल लिया तो ये हलंत के साथ हब बचा है, अब यहाँ पर बचा हुआ जो शब्द है हमारे साबने, इसको हम लिख देंगे, अब आपको बताए कि ये दोनों मिलके जो हैं, ये क्या हो जाएंगे, ये दीर्ग होंगे, हमने अभी पढ़ा है, आपने अभी अभी देखा, ये दीर्ग हो गया, अब इसके आस पास, जो चीज आपकी बची, ठीक है, इसको जोड़ दो, अब यहाँ पर सिंपल में, एकदम साधरान शब्द के साथ, मैंने ये ऐसा इसलिए लिया है, ताकि आप अच्छी तरह से समझ सकें, कि बड़े से बड़े शब्द को भी हम वैसे ही करेंगे, ये जो आ है, इस ह को पूरा करेगा, कैसे ह को पूरा करेगा, ह के साथ मात्रा आ जाएगी, ठीक है, और बचा हुआ शब्द हमने आगे पीछे जोड़ दिया, जो भी हमारे पास बचा, और शब्द क्या बन के आया, महत्मा, आपको पता है, अब यहाँ पर, आप थोड़े देर के लिए रुकेएगा, यानि आपको यह पता चल गया, कि यहाँ पर हमारा क्या बन के आया, यह महत्मा, आप आपको यहीं संदी विच्छेद सीखना है, मैंने आज आपको कहा था, आज मैं आपको संदी विच्छेद भी साथी साथ सिखाऊंगे, हर शब्द के साथ, अगर आपने पहले संदी करना सीख लिया, तो ही आप उस शब्द का संदी विच्छेद करना सीख पाएंगे, ये संधी के बारे में छास बात ही है कि दुनिया की कोई भी चीज, हम अगर दुनिया की किसी भी चीज की बात करते हैं, तो उसको तोड़ना आसान होता है, बनाना मुस्किल होता है. लेकिन संदी हिंदी की जो संदी है इसके साथ ये खास बात है इसको बनाना आसान होता है पर तोड़ना थोड़ा मुस्किल होता है अगर हमें बनाना नहीं आता तो हम इसको तोड़ नहीं पाते तो चलिए आप लोग तयार हैं इस चीज के लिए कि हम इसको तोड़ेंगे कैसे सिखेंगे कैसे तो चलिए यहाँ पर लिखते हैं मैंने यह इसलिए लिखा था कि हम दोनों चीजे सिखेंगे यहाँ पर पहले हम इसको बनाएंगे इसका निर्मान करेंगे फिर इसके बाद इ आपने यहां पर एक बात देखी, इसी में देखना है, यानि जोडने में ही इसके तोडने का रहसेश छिपा है, आपको यह बात पता है, कि यहां पर यह जो आ आया है, इसको आपने किस के साथ जोड़ा था, इस ह के साथ जोड़ा था, शब्द के बीचो बीच आपको दिखा अगर आप इसको बहार निकाल के रख लो बहार ले आओ इन दोनों को इसके जो नों टुकड़े हैं उन्हें बनाना आप लोगों को आता है अब तोड़ना सीख लीजिए तोड़ना कैसे है यहां पर सेम बिलकुल यह आगया ना फॉर्मूला जो हमने भी खाए वहां पर बिलकुल एक दम से वैसे ही चलना है उल्टा आपने इसको तोड़ लिए अब आपको पता ही कि यह किस चीज से ब इन में से कोई सा रहा होगा यहां पर यह बात आपको पता है अब हमें हमारे सामने बिलकुल छिपा हुआ है अब हम यहां पे अंदजा लगाते तो हमें पता चलता है इन दोनों में से कोई एक रहा होगा इधर और इन दोनों में से कोई एक रहा होगा इधर अब सही क्या ह इसका पता लगाने के लिए हम दोनों को जोड़ के रख लेते हैं हमने इस शब्द के साथ यानि ये जो महें इसके साथ हमने पहले ए लगाया तो ऐसे लिखा और फिर दुबारा हमने आ लगाया तो ये ऐसे आया और जब हमने यहां पर इसमें पहले आ लगाया और फिर इसके कौन सा है समझ गए ना कैसे अभी देखो यह गती अभी आपको बहुत स्लो लग रही होगी कैसे तो बहुत समय लग जाएगा मैडम जी ध्यान रखे पहली का हिंदी का मैथ है जब आप पहली बार मैथ पड़ते ना जब आप ट्रेन वाले कोशन कर रहे होते हैं तो जब पहल करते हैं तो एक मिनट लगती है और जब आप बार बार दस बीस पंदरा पचास कोश्चन जब सॉल करने लगते हैं तो आप अपने दिमाग में कालकुलेशन कर देते हैं उसका सिधा आंसर बता देते हैं तो कैसे होता है वह अभ्यास से होता है आपको यहां पर बता रही ना तो जैसे ही शब्द यहां दिखेगा ना तो दिमाग में ही तोड़ फोड हो जाएगी मेरा एक डायलोग है ऑनलाइन वाले क्लास के कुछ विद्यारती जानते होंगे ऑफ-लाइन वाले जानते हैं ऑफ-लाइन फोड कर रहे हैं यह आपके दिमाख में हो जाएगी यह समझ में आया चार शब्द जब आपके सामने आ जाएंगे तो देखिए चलिए यहां पर मैं कह रही थी चल क्यों नहीं रहा बैन इतनी बड़ी मक्खी लगी थी इस पर अब आपको यहां पर क्या देखना है यह चार जब शब्द आ गए आपको सार्थक शब्द खोद जाएं आपको पता है महनाम का कोई शब्द नहीं होता काट दीजिए जब आपने यह काटा आपको पता चलेगा ए नहीं आएगा क्या आएगा आएगा क्योंकि आपको पता है शब्द क्या है सार्थक महा महा का मतलब महान ठीक है आपको पता है आत्मा और अत्मा तो आपको पता है कि आत्मा कोई शब्द नहीं है ठीक है वर्तिनी गलत है तो ये कट गया, जब ये कट गया तो आपको पता चलेगा, यहाँ पर ये नहीं होगा समझ गए, आपको साथक शब्द क्या है आत्मा, तो आपको पता चलता है महा प्लस आत्मा यही क्या है, दोनों शब्द मिलकर क्या बनाया था, संधी महात्मा की बनाई थी इतना सिंपिल सा है, मैंने जानबुज की थोड़ा टाइम लिया है, ताकि आप लोग अपना दिमाग लगा सको, सीख सको, चलिए, इसके बाद, दूसरा पॉइंट, इसकी बाद करते हैं, यानि दूसरा पॉइंट आता है, अब मैं थोड़ा सा तेज चलूँगी, अब समल ज हमने यहां पर बात करी, दोनों में से कोई सा ई, या दोनों में से कोई सा ई, आपस में जमेल करता है, रिजल्ट हमारा क्या आता है, हमें सा बड़ा ही आता है, अगर हम इसको खोल कर लिखें और तोड़ कर लिखें, तो हमें पता है, अगर हम छोटी ई और छोटी ई का प्र पर्योग करें किसी बड़ी ए के साथ ठीक है ना हम इन में आपस में किसी को भी जोड़ें रिजल्ट हमारा हर बार क्या आएगा दीरगी आएगा क्या आएगा दीरग आएगा हमको यह पता है अंदर तक हमने यह बात जान ली उधारण देखते हैं शब्द हमारे सामने दिया है फिर से मैं इसको यहां पर ढग देती हूं आपको पता है कि क्या हो गया कपी प्लस इस अभी हमें उस पर ध्यान नहीं देना है अभी हमें इसको बनाना है आपको पता ही है हमने कैसे इसको बनाया चलिए देखिए जल्दी से देखते हैं आपको पता है अंतिम स्वर क्या है लिकां प्राइब को पता है छोटी अ की मात्रह है तो आन्तिम सुवर क्या है हमारा चोटि खोटी ही हं मैं आप liegt अपने तो किया है बड़ी यह है इन दोनोंते में का मोरा कना हम ने थो हमें पता है कि इक कि का भी करें थोटी से बडिक का बड़ी success चोटी का या चोटी-चोटी का या बड़ी-बड़ी का हमेशा हमारा रिजल्ट क्या आना है दीरग ही आना है तो दीरगा हमारा रिजल्ट आ गया यहां पर यहां हमारे पास बचा क्या हमने उतार लिया जो कुछ भी बचा जियोंकातियों उतार लिया आपको पताए जब इस अब आपको पता है, ये जो e है, इस पा को पूरा कर देगा. इस पा को इसने पूरा किया, क्योंकि ये बड़ी e है, तो ये इस तरह से लगेगा, इसको ऐसे पूरा करेगा, बचा हुआ शब्द हम यहां पर रख देंगे, ये बचा हुआ शब्द हमारे पास, तो कपी किसका प्रियावाची होता है हनुमान जी को कहते है लो हमें एक प्रियावाची और याद हो गया साथ में दिमाग को active रखीए सोचिए ऐसे ही आपको सीखना है देखो मुझसे अक्तर आप लोग पूछते हो न कि हम कैसे ही याद करें शब्दावली को ये तरीका है जैसे ही शब्द बन के आया इसका भी हमें अर्थ-पता होना चाहिए इसका भी अर्थ-पता होना चाहिए कि बनके जो शब्दार है उसका भी अर्थ पता होना चाहिए ठीक है आगे के लिए मैं याद हो गया अगर एक्जाम में पूछा जाएगा कपीश का परियावाची बताईए हम बता देए चलिए यह आपको समझ में आ गया संदी विछेद साथ की साथ बताईए मुझे अब आ जैसे मैंने आपको पिछली बार बताया उसी की तरीके से आप करिये जैसे हमने यहां देखा यह जो हमारा बड़ी यह आया था यह कहां जुड़ा था अपा के साथ जुड़ा था शब्द के बीचों बीच हमें बड़ा यह दिखाई दे रहा है शब्द के बीचों बड़ा उसी को निकाल लेते हैं बाहर, इसको खीच के बाहर निकाल लिया यहां पर, दो टुकड़े आ गए, एक टुकड़ा यह बचा, यहां रख दिया, एक टुकड़ा यह बचा, यहां रख दिया, अब आपको पता है, यह किस से निर्मित हुआ है, या तो छोटी से ई से हुआ है या तो बड़ी E से और इधर भी या तो बड़ी E आया है या तो फिर छोटी E आया है अब दोनों के साथ रख लीजिए इन टुकड़ों को चोटी E के साथ भी रख लिया और बड़ी E के साथ भी रख लिया ठीक है यहाँ पर भी बड़ी E के साथ भी रख लिया ये टुकड़ा और चोटी E के साथ भी रख लिया ये टुकड़ा अब देखिए आपको ये पता चल गया कि कौन सा शब्द हमारा सही है आप जानते हैं कपी ऐसे नहीं लिखा जाता ये कट गया तो आपको पता है कि बड़ी E तो यहां नहीं होगा छोटी E ये सार्थक शब्द है तो ये आ गया यहां पर पता चल गया E ऐसे नहीं लिखा जाता ये सार्थक नहीं है वर्तनी गलत है ये सही होता है तो आपको पता चल गया ये भी नहीं होगा आपको पता है छोटी E और बड़ी E के मिलने से बना है ये तो शब्द हमारा क्या होगा कपी पिलस E यानि ये ही हमारा इसका संधी विछेद है बताए आसान है कि नहीं तो संधी विछेद आप लोगों को आ गया करना यहां पर देखो ऐसा नहीं सीधा कमेंट में लिख दिया कपी प्लस E यह तो आपको यहां भी पता है यहां दिख रहा है मैं आपको तरीका बता रही है तोड़ना कैसे है सारे शब्दों को ऐसी तोड़ना हॉमवर्क दूंगी अप गती को थोड़ा और तेज, O आ गया, O का भी सेम होगा, कैसे होगा हमें पता है यह दि चोटे O का मेल किसी चोटे O से, या फिर किसी चोटे O का मेल किसी बड़े O से, चारों में से कोई सी भी कंडीिशन होगी result हमारा सदैव क्या होगा दीर्ग होगा क्योंकि दीर्ग संदी है क्या होगा result दीर्ग होगा पता है चलिए यही short formula है आपके लिए आप यहाँ पर जल्दी से फटाफट से देखिए अब इधर ध्यान मत देना हम इतनी इसी की बात करते हैं हमारे सामने दो शब्द है भानू प्लस उदै अंतिम वर्ण क्या है जल्दी से बताईए आपके सामने अंतिम वर्ण है हमारा छोटा उ प्रथम वर्ण क्या है प्रथम वर्ण है हमारा छोटा उ दोनों का मेल करेंगे उत्पन्य विकार क्या आएगा यहां पर टुकडा क्या बचा टुकडा यह बचा हमारे पास यहां पर क्या टुकडा बचेगा हमें पता है जब हम इसमें से उ निकालेंगे तो हलंत के साथ बचेगा तो यह हमने यहां पर रख लिया हलंत के साथ ठीक है आप जोड दीजिये आपको पता है यह बड़ा उ जो है यह ना को पूरा कर देगा ना को पूरा करा कैसे इस तरह से बचा हुआ यहां पे टुकड़ा आगे लिख दिया हमने बचा हुआ इधर लिख दिया जो बचा अब शब्द बनके आ गया हमारे सामने भानू दे ठीक है हमने कुछ नहीं किया इस प्रोसिस से जायेगा रिक शब्द को आपको निकलना है उसी से बर्तनी शुद्री करन भी यहीं से निकलेगा संदी भी से निकलेगा किसी भी शब्द में कौन सी संदी लगी है यह सारीम ग के अगर अपने अच्छी तरह से इसको समझा चलिए देखिए नेक्स साब्ड अब हम इसमें क्या करेंगे संधी विछेद करना है हमको इसका तो चलिए संधी विछेद कर लीजिए आपको पता है यहां पर यह जो बड़ा उ आया है कहां पे लगा न के साथ तो हमको यह बात पता है कि यह जो हमारा यहां पर न है इसके साथ लगा हुआ उ यही हमारी क्या है संधी है यानि यहीं पर विकार उत्पन हुआ था इसी को बाहर निकाल लेंगे खीच कर बाहर निकाल लिया यहां पर हमारे पास टुकडा क्या बचा टुकडा हमने यहां लिख दिया यह यहां टुकड़ा क्या बचा आपको पता है बताईए संधी विच्षेद का तरीका आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है यह दोनों आपने लिख लिए अब आपको पता है यह बड़ा उ जो है यह किस से निर्मित हुआ है या तो किसी चोटे या तो फिर किसी बड़े उ से मेल हुआ है आपको यह पता है चलिए टुकड़ों को सजा दीजिए इसके साथ अब यह शब्द आपका भानू हो गया और दूसरा टुकड़ा हमने सजाया तो यह भानू हो गया ठीक है इदर हम देखें यह उदय हो गया और इसके साथ लिखें तो उदय हो गया आप आपको सार्थक शब्द पहचानना है आप जो ये बोलते हैं कि मेडम ये सार्थक शब्द कैसे होता है सार्थक शब्द का मतलब होता है जिसको मानक शब्द दिया गया यानि जिसको मानेत प्रदान की गई है या हम कहें जो शब्द को उसमें पाया जाता है जिसका अपना एक अर्थ निकलता है जिसकी वर्तनी शुद होती है उसी को हम क्या कहते हैं सार्थक शब्द कहते हैं ठीक है अब इसमें हम पैचान लेते हैं आपको पता है भानू हम ऐसे नहीं लिखते हैं भानू में हमारे छोटे उकी मातरा आती है तो यही हमारा सार्थक श हमारे सामने सार्थक शब्द यह दिया है हमें पता है तो यह नहीं होगा हमें यह पता चला चोटा और चोटा मिलके यह बना था बढ़ाऊ और हमारी संदी क्या हो गई भानू प्लस उदय संदी विच्छे था हमारा यह आ गया चीक है तो इस तरह से होता है आप लोगों को ये चीज पता चल गई होगी चलिए आप लोग न तयार हो जाईए कुछ अभ्यास करने के लिए अब आप लोगों को अभ्यास करना है अभ्यास क्या करना है देखिए ये चीज समझ में आ गई ना बहुत सिंपल है बहुत टाइम लगाया है, सौट ट्रिक आगई आपके सामने, आप जो दुनिया आपको जो बताती है ना छोटे से टाइम में सौट ट्रिक, भाई छोटे से टाइम में सौट ट्रिक तभी काम करती है, जब आपको लॉंग ट्रिक आती है, अगर लॉंग ट्रिक नहीं आती ना सौट ट्रिक क किसी का मेल होगा ये आएगा इन में से इनका किसी का मेल होगा ये आएगा इसमें से इसमें से किसी का मेल होगा ये आएगा अभ्यास के दवरान आपने ये देख लिया अब इसको बना ली 100 ट्रिक जो आपको एक्जाम से चार दिन पहले मात्र देखनी है अभ्यास तो अभी क यही है सोट्रिक, अगर इस सोट्रिक को मैं आपको इतना लॉंग बताने से पहले अगर पहले बता देती, आज तो बड़ी अच्छी लगती, आज बहुत मज़ा आता, अरे वा निदी मैम आपने तो एकदम जादू कर दिया, यह हमें ऐसे समझा दिया, यह कर दिया, आज तो बहुत मज़ा आता, लेकिन चार दिन बाद फिर भूल जाते, और फिर कहते हैं, कि मैडम आपने तो अच्छा बताया था, मैं नहीं पढ़ पाया, मैं कहते हूं अगर आपको ऐसे कोई टीचर पढ़ाता है, तो वो पढ़ाना नहीं चाहता, वो सिर्फ बार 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 आपक और फिर मुझे जब दुबारा सिकल दिखाएं, सेलेक्शन लेके ही दिखाएं, मैं आपने विद्यारतियों को यहीं बोलती हूं, जब मैं एक बार बैच में आप लोगों को पढ़ा दूँ, दूसरी बार मुझे वर्दी में ही दिखने चाहिए हो, मुझे आपसे मिठाई ले ले एक बार पढ़ने के बाद, फिर आप हर रोज आईए मेरा प्रमोशन करिए, मैं कभी नहीं आपको मना करूंगी, लेकिन आप पढ़ने के लिए अगर बार बार पलटके मेरे पास आ रहे हैं, तो मैं समझती हूं कि मेरे पढ़ाने में खोट है, आपको मैं समझा नह समझ ले इसको स्कीन सॉट ले लीजिए, मैं से साफ कर देती हूं, स्कीन सॉट लेके रख लीजिए, अब यह आ गई आपके पास सॉट्रिक, आप जल्दी से एक्जामपल कुछ करिए, पहला आपके पास दिया है, एक प्लस अंकी, इसका एक अंकी मैंने ही दे रखा है बता दिया, अब सुनिये, समझे आपको क्या करना है, रफ कॉपी आपके पास है या नहीं, अगर नहीं है तो जल्दी से दौड कर ले आईए, जिस विधी से मैंने बताया है, उस विधी से करके देखिये, और करके देखिये, मैं आपको यहां पर 30 सिकेंड का टाइम दे र कुछ प्रॉबलम हो रही है, आपको इमानदारी से बताना है, तब तक मैं आप लोगों के कुछ कमेंट्स पढ़ूंगी, अपना साल्फ करके देखिये, जल्दी से फटाफट करके मुझे बताईए, इमानदारी बरतनी है, यहां पर किसी को नहीं पता कि आप कौन है, कौन आपको मुझे बताना है कि एक प्लस अंकी, एक अंकी आप इसकी संधी उस विधी से कर पाए या नहीं, जो मैंने पहले बताया, क्योंकि इस तरह के बहुत सारे शब्द आपके सामने आने वाले हैं, उसके साथ ही आपको यहां पर यह द्यान देना है कि छात्र प्लस आवा अब इसमें आपके सामने सार्थक शब्द दो आएंगे, आप कैसे डिसाइड करेंगे कि आपको छात्र रखना है या छात्रा रखना है, ठीक है, तीसरा आपका जो हॉमवर्क जो अभी आपको करके मुझे बताना है, कमेंट करके कि गुरू प्लस उप्देश, इसको करके बताईए, यह आप इसको सही कर पाते हैं या नहीं, इसमें भी काफी सारे विद्यारतियों को प्रॉब्लम होती है, तो यह तीन मैंने आपके सामने दिया हैं, इनको करके देखिए, कि आपको तीनों समझ में आ गए या नहीं, अगर तीनों में से किसी में कोई दिकत हो रह मिनाक्षी निकल गया कमेंट्स, हिंदी में छोटे सरकार बुच रहे हैं, हिंदी में किसी भी शब्दों का भावार्त कैसे निकालते हैं, देखो भावार्त निकालनी का मतलब क्या है, देखो आप इसको ऐसे समझो, उसके पीछे अर्थ क्या है, जैसे सपोज मैं आगर आप से कहा कमल तो आपके दिमाग में एक फूल का द्रश्य बनता है ना कि कमल का मतलब एक फूल एक प्रकार का फूल तो वो जो आपके दिमाग में जो फूल होना जो बनाए वही भावार्थ होता है जैसे मालो मैंने कहा आम तो तुरंत आपके दिमाग में आम की फोटो बनत होता है तो वो ही उसका भावार्थ होता है जैसे सपोज करो मैं अगर आपसे कहूं कि प्रदर्शन तो जैसे ही मैंने आपसे कहा प्रदर्शन आप कहेंगे कि मेडम प्रदर्शन में तो कोई फोटो नहीं बनती मेरे दिमाग में लेकिन प्रदर्शन शब्द कह देने से आपक इसी चीज का दिखावा करते हैं, उसी को क्या कहते हैं, प्रदर्शन कहते हैं, तो यह जो भाव क्रियेट होता है हमारे मन में, इसी को भावार्त कहते हैं, और यही सार्थक, यानि कहते हैं कि सार्थक होना, यही सार्थक होना होता है, और इन सारी चीजों का हमें पता कैसे च चलता है जादा से जादा अध्यान करने से हम जब जादा से जादा अध्यान करते हैं तब होता है नवीन कुमार गुरुप देश जो आपने लिखा है गलत लिखा है सुधार के बताईए आप गलत लिख रहे हैं इसमें ठीक है तो आपको यह बात समझ में आई चलिए सागर आप बायलोजी भी बहुत अच्छा पढ़ाते हो मुझे पता है पढ़ा देना हमको क्यों आप मेरे आफ्लाइन के स्टुडेंट हो गया तब ही पता होगा क्योंकि आफ्लाइन के स्टुडेंट कोई पढ़ाया मैंने बायलोजी सुनील, राजन, माम पीडियाफ मिलेगा ना हाँ आप जब class लेते हैं आपको पीडियाफ मिलती है ठीक है PDF आपको साथ में मिलती है जब class लेते है Apple videos you do देनजे हो गए सारे मेम देनजे आपने कर लिए बहुत सुन्दर वेरी गुड आपसे हो गए तो अच्छी बात है और मिला लिजेगा मैं अभी अभी तुरंत आपको बताऊंगी मेम आप सत्ता में हर रोज पढ़ाईए सत्ता लिखा है सत्ता लिखा है देखो मैं आप लोगों की जो क्लास ले रही हूं वो मैंने आपको बताया है कि हमारी क्लास जो है वो अल्टरनेटिव डेज पर आएगी यानि अगर मंडे को हमने पढ़ाया है तो फिर हम वैडनेस दी को पढ़ेंगे और फिर हम फ्राइडे को पढ़ेंगे सब्ता में तीन दिन मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी मैं हर रोज का प्रामिस तो नहीं करती हूँ आप लोगों से बहुत सारे काम हो जाते हैं मेरे पास काफी सारी चीज़े हैं तो इस वज़े से मैं आप लोगों को एक दिन छोड़के एक दिन में पढ़ाऊंगी और टाइम जो है साम को साथ बज़े रहेगा और संडे का दिन जो हमारा फ्री रहेगा उसमें हम कुछ भी बात करेंगे कुछ भी नया टॉपिक अलग भी ले सकते हैं ठीक है जल्दी से बताईए आप लोगों ने तो क्या आपने बता दिये असो कुमार मैडम मैं नया चात्र हू बताईए अर्शो कैसा लगा है आपको आज संधी आपको समझ में आई क्या लाइव क्लास कब चलती है अभी मैंने बताया ना रजट लाइव क्लास हमारी MWF में चलेगी साम को साथ बज़े मेरा नाम लीजिये दीदी मनसुक रोली आदव मैं फास्ट नहीं मैं फास्ट नहीं अच्या ठीक है चलिए आपका लगता है मेरे इसमें कमेंट काफी पीछे चल रही है आप लोगों यह बताईए मुझे जल्दी से तीनों हुए के नहीं या कर भी रहें या सोच रहें मैडम कैसे देखे मैडम कहां देख पाएंगी अतुल सेनी मैं भी नया चातर हूँ ठीक है अतुल बताईए आपको कैसा लगा आज संदी पढ़के ध्यान रखिए जिन लोगों ने संदी में मतलब अगर आपने वन माला नहीं पड़ी है तो उसमें थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है आप लोगों को मुकेश कुमार मैं क्या मिठाई खिला हूँ ब्यार सरकार अभी मेरा नियोजन लटका के रखी है कोई बात नहीं आपकी मर्जी है अभी मिठाई खिलाना खिलाई है नहीं तो फिर जब आप जाब लग जाए ना पहली सैलरी जब आपको मिले तब खिलाईएगा तब ज्या नहीं समझ में आया ओके ठीक है मुझे पता है मैं एक अंकी वाला करा दीजिए निजाम खान ठीक है मैं कराती हूँ बिल्कुल मुझे पता है आप लोगों को इसमें प्रॉब्लम आएगी चलिए ठीक है आप लोगों आप लोगों को एक मिनट जितना टाइम देना था दे Spaß और दूसरे प्लस आवास दीया रहता है वाकी दो और आपस्य Liarlos कि तरह स्केमाब भी मैं आपको शार्थक शब्स दिखाई देते हैं समस्या फजाती है कि कौन सा वही चीज मैं आप को बताऊंगे इस तरह सिर्फ छात्रावास नहीं इस तरह से और भी बहुत सारी चीजें हो सकती हैं जिसमें इस तरह की कंडिशन आपके सामने फस्ट जाए किस चीज में इस ट्रिलिंग और पुर्लिंग की ठीक है तो वो सारी अगर आपको यहां पर इस चीज को निकालों तो आपको एक बात समझने चाहिए मैंने आपको पंचमाक्षर के में बताया है कि पंचमाक्षर क्या होता है जबी भी कोई पंचमाक्षर अपने मूल रूप में आता है अपने मूल रूप में आने की बात मतलब जब वो हलंत के साथ होता है मतलब जब वो बिना स्वर के होता है और उसके तुरंत बाद उसके परिवार का उसके फैमिली का कोई भी वर्ण उसके साथ होता है तो वो अपने वास्तविक रूप में न रहकर वो अनुस्वार में बदल जाता है ये हमारे पंचमाक्षर का नियम है अगर आप लोग इसके बारे में नहीं जानते तो मेरी जो चैनल है यानि यूटूब चैनल है उसी पर एक वीडियो पड़ी हुई है अनुस्वार और पंचमाक्षर में अंतर आप उस वीडियो को ध्यान से देख लेजिए तो आपको ये नियम भी समझ में आ जाएगा कि ये जो अंकी है न इसको हम इस प्रकार लिख सकते हैं ये पंचमाक्षर है अब आपको ये बात पता चल गई कि ये पंचमाक्षर अलग हट गया तो ये आपने आप यहां आपको मिल जाएगा और आपने दोनों को मिला कर यहां पर बड़ा आ बना दिया और जब आप बचा हुआ टुकड़ा ऐसे था इस आने इस क को पूरा किया जब आपने यहां का इस तरह से लिखा यह आ गया अब यह आपके सामने यह ऐसे रखा हुआ था ठीक है अब देखिए यह आपके सामने बच के आया अब यहां पर इस्तिती बिल्कुल वैसे ही होती है कि यह पंच दिमाक्षर यहां से उठकर ठीक है यहां से उठेगा और यह किस में बदल जाएगा अंग की बिंदी में बदल जाएगा ठीक है अब आप कहेंगे कि मैडम जी कुछ समझ में नहीं आया थोड़ा सा दिमाग के ऊपर से गया हमको कैसे पता चलेगा कि इसमें कौन सी बिंदी है आपके दिमाग में यह चीज आ सकती है कैसे पता चलेगा कि यहां पर कौन सी बिंदी है तो आपको टेंशन लेने की जरुवत नहीं है आप फिर ऐसे मत करिए इसका रूप बदल दीजिए कैसे रूप बदलना है ऐसे रूप बदल दीजिए आपको चाहिए इसमें से आ तो आप ना इस बिंदी को ऐसे ही यहां पर रहने दीजिए और इसको ऐसे रख लीजिए यानि इसके नीचे से आ निकाल लीजिए बहर ऐसे तो निकाल सकते हैं ऐसा तो नहीं कि यह गिर जाएगा इतनी सी देर में नहीं गिरेगा समल जाएगा जल्दी से आपको आ दोनों मिल जाके बड़ा करना है, फिर बाद में क्या करना है, इस पर ऐसे ही टिकाा देना, जैसे ही काके साथ आया, इसके उपर इसको टिका देना, आप का शव्ब दो गया. तीक है, अगर ना समझ में आये तो, जहां पर भी हो, अगर समझ में आ जाता है, तो पंचमाक शरा पैचान लेते हैं, बहुत आसान है, तो इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है, जो आपको नहीं समझ में आई होगी, अब बताइए मुझे, जल्दी से कमेंट करके बताइए, कोई इसमें आपको ऐसा लगा, बहुत बढ़ा था या कुछ ऐसा जो आप नहीं समझ सकते थे, समझ सकते हैं, आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है, तो चलिए, आगे देखिए, ये देख लिया आपने, इसके बाद दूसरा, अब इसको समझ ये, चात्र प्लस आवास, ये आपको पता है, अन्तिम जो वन है, ये ए है, और ये जो है, ये आ है, ये कहानी तो आप सम और ये अगर आपका आवास इस तरह से दिया हो। तो आप अभी दिखो, ये दोनों जब भी ऐसे आएंगे, तो हमेशा इसका जो बनके आएगा रिजल्ट वो छात्रावास ही आएगा। जब भी आप इन दोनों को बनाएंगे तो छात्रावास आएगा अब आपके सामने समस्य तब आती है जब आपको छात्रावास सब दिया है और आप से पूछा गया है कि आपको ये बताना है कि ये संधी किस से हुई है और option में आपके ये दोनों आ गए आपका objective type question है objective है तो आपको दोनों में से एक चुनना पड़ेगा दोनों तो नहीं चुनेंगे तो फिर वो कौन सा चुने जो आपका सही हो तो ध्यान दीजेगा कि हमारा जो समाज है वो पूरुस प्रधान समाज है तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि क्या हमारा जो समाज है वो रख लीजिए तो हमारा जो पुर्लिंग होगा वही सही होगा या फिर आप इस बात से अपने दिमाग में रखे कि जैसे मान लो सड़क पर कुछ विद्यार्थी खड़े हैं अगर हम यह कहें कि वहां कुछ छात्र खड़े हैं तो आपके दिमाग में क्या आएगा कि केवल के केवल वहां पर लड़के हैं नहीं आपके दिमाग में रहेगा हो सकता है उन लड़कों के साथ लड़कियां भी हो सकती हैं ठीके ना लेकिन अगर हम कहें कि वहां कुछ छात्राईं खड़ी हैं तो आप कहेंगे कि वहां केवल और केवल लड़कियां होंगी तो कहने का मतलब है छात्र शब्द के अंदर हमें लड़कियां और लड़के दोनों के होने का आभास होता है बजाए छात्रा के तो ऐसी स्तिती में हमारा जो आंसर होगा वो पुर्लिंग वाला ही हम सही रखेंगे और जब इस तरह से दोनों आ जाए तो हम पुरुस प्रधार जो पुर्लिंग है हम पुर्लिंग शब्द को ही सही मानते हुए इसका संदी विच्छेद बताएंगे ठीक है यह समझ में आ गया तो इसमें अब आपको कोई दिकत नहीं होनी चाहिए यह चीज आपको समझ में आ गई चलिए तो दूसरा पॉइंट यह था अब इसके बाद आपका तीसरा पॉइंट इसमें गलती भी की थी एक विध्यार्थी ने तो ध्यान दीजिएगा आपको यह ध्यान देना है यहाँ पर मैं इसको दुबारा लिखती हूँ थोड़ा सा उंचा करके हमारे सामने जो दिया है गुरू प्लस उपदेश अब आपको सबसे पहले एक बात समझनी है हमारे विध्यार्थियों को यह बात नहीं समझ में आती के रा के साथ जो यह उ लगा है यह छोटा है या बड़ा यह थोड़ी समस्या होती है यहाँ पर दिखो रा के साथ जो यह उ लगा है यह छोटा है ठीक है और यहाँ पर छोटा उ आया है तो दोनों का मेल करने के बाद यह हमारा क्या हो गया बड़ा हो गया अब हम इसको यहां पर रखेंगे तो यह हमारा जो रा है हलंत के साथ आ रहा है और यहां पर हमारे पास जो बचा है वो यह बचा है ठीक है अब आपको पता है यह जो उ है यह रा को पूरा करेगा और रा को पूरा करेगा तो बड़ा उ इस तरह से आएगा और ये हमारा यहां पर बचा हुआ टुकड़ा और ये हमारा बचा हुआ टुकड़ा हमने यहां पर लिख दिया और हमारा शब्द जो है वो बन के आगया गुरूप देश सीधा सिंपल सा है आपके सामने doubt अब क्या हो रहा होगा आपके सामने doubt ये होगा कि madam ये तो हमको पता है कि एक बड़ा है एक छोटा है लेकिन जो हुमारी main समस्या है वो ये है कि हम पहचान नहीं पाते कि कौन सा छोटा है या कौन सा बड़ा है हमें जब र के साथ हम उ लगाते हैं देखते हैं तो ये हमेशा ही confusion हो जाता है कि कौन सा हम बड़ा रखें और कौन सा हम छोटा रखें तो आपको एक कहानी में बता देती हूँ, उस कहानी के साथ आपको ये हमेशा याद रहेगा, कि आप इसको किसको छोटा मानेंगे और किसको बड़ा मानेंगे, जैसे मैं इसको मिटा देती हूँ, समझ में आ गया, जैसे बात करते हैं हम, ये हमारा छोटा हूँ, ये हमारा ब पता हैं अब हम बात करते हैं इसका प्रियोग रा के साथ रा के साथ चोटे उखी मातरा लगानी हैं और इस गई साथ हमें वो राजा नहीं बनता था मजबूरी बस उसे सेनापती या प्रधान सेनापती ऐसा ही कोई पद लेना पड़ता था राजा बड़ा बन जाता था बड़ा भाई बन जाता था तो आप उसी प्राचीन कहानी से उठा लीजिए कि जो बड़ा है वो अपनी मनमर्जी करता है और को कम्परमाइज करना पड़ता है यानि बड़ा मनमर्जी करता है जैसे उसकी मर्जी और जो चोटा है वो कम्परमाइज करता है तो यसी ये वाली कहाने आप अपने दिमाग में यहां सेट करिए कि यो बड़ा है, यानि जो बड़ा व है, ये अपनी मनमर्जी करता है मनमर्जी क्या आता है जैसा मैं हूँ, वैसा ही इस रह के साथ प्रियोग होंगा तो ये वन जाता है तो अब आपको ध्यान देना जहां भी कहीं आपको ऐसे गोल गुंडी के साथ रह दिखाई दे जैसे मालो आपने लिखा रूप तो आपको पता है यहां पर कौन सा उ है बड़ा उ है तो यह पता चल गया अब यह जो छोटा है अब यह तो ऐसे बन गया इस चोटे ने इस तरह से उ की मत्रा प्रियोग करन तो इसने अपने आपको ऐसे चेंज किया यानि यह कोई गोल इसे घुमाएगा नहीं यह इसे ऐसे लगाएगा तो कॉम्प्रमाइज किसने किया है अपने आपको चेंज किसने किया है छोटे भाई ने तो आपको पता चलेगा जब आप कोई शब्द लिखते हैं जिसमें य मात्रा के साथ जो उ है चेंज करके आया हो अपने आपको तो वो क्या होगा छोटा होगा उमीद करती हूं इस कहानी से आपको हमेशा याद रहेगा बड़ा उ हमेशा वैसा ही होता है जैसी उसकी मात्रा है कॉंप्रमाइज किसको करना पड़ता है के साथ छोटे उ को करना इनको करके देखना है गर पर जा के और भी बहुत सारे जैसे सिव प्लस आले सिवाले हो जाएगा कवी प्लस इंद्र कविंद्र हो जाएगा अब आपको इसमें homework क्या करना है homework ये है आप इसका screen shot ले लिजिए और homework आप लोगोंका ये है कि आपको जैसे इसका अंतिम वर्ण क्या है इसका अंतिम वर्ण है और इसका प्रथम वर्ण क्या है इसका प्रथम वर्ण है तो आपको क्या करना है यह जो space है इसमें इसका अंतिम वर्ण लिखना है प्लस इसका प्रथम वर्ण लिखना है और बड़ाबर इन से मिलकर result क्या उत्पन हुआ वो आपको यहां पर रिजल्ट लिखना है यह आपको अभ्यास करना है इसके साथ इसी तरह से इसके साथ अंतिमवर्ण इसका प्रथमवर्ण अंतिमवर्ण प्रथमवर्ण और अंतिमवर्ण प्रथमवर्ण इस तरह से आपको इसका अभ्यास करना है और यह आ आपने लिखा आपका सही आता है या नहीं अगर इसमें आपको कोई कहीं पर गलती लगती है कहीं आप अटकते हैं कोई चीज आपको समझ में नहीं आती है तो आप फिर मुझे उस चीज को बिता सकते हैं ठीक है तो आज हम इतना ही करते हैं आज हमारी क्लास काफी होगी और दिहान रखिएगा, यह हमारी जो दीरगसंदी है, यहाँ पर पूरी तरह से complete हो गई है, मैं समझती हूँ, आज के बाद दीरगसंदी को लेकर आपको कहीं कोई problem नहीं होनी चाहिए, अब आप दुनिया के हर शब्द में दीरगसंदी को पहचान कर सकते हैं, sort trick भी मैंने आपको समझा दी है, बता दी है, चीक है, तो फिर आज हम अपनी class यहीं पर खतम करें, क्या कहते हैं, आप जल्दी से बताईए, क्या आपको यह आज दीरगसंदी समझ में आई या नहीं, कमेंट करके बताईए, चलिए ठीक है, अब आप लोगों को यह चीज़े समझ में आ गई है, बुक का एक्जामपल करा रहा है, बुक का एक्जामपल करा रही हैं क्या कहना क्या चाते हैं अतुल कुमार समझ नहीं आया बुक के एक्जामपल हो या कहीं भी आपको पता यह एक्जामपल तो कोई भी आप ले सकते हैं ठीक है चलिए आप लोगों को चीजे ना समझ में आ गई हैं बहुत सारे विद्यारती ने कहा येस मैम हम समझ में आ गया ओके और कितना टाइम नहीं अब गोविंद अब हम क्लास अपनी आफ कर रहे हैं अब हम ज्यादा टाइम नहीं लेंगे क्योंकि आज हमें इतना ही पढ़ना है एक साथ अगर सारी चीजें आपको पढ़ा दूंगी न तो फिर आप लोगों को समझ नहीं आएगा सब ओवर्फ आप टेंशन मत लीजिए पहले आप इसको करिये चलिए आज के क्लास यहीं पर खतम करते हैं तो फिर हाला कि मैं सच बताओ ना मैं मुझे आप लोगों को पढ़ाना इतना अच्छा लगता है कि जब मैं क्लास खत्म करती हूं ना तो मुझे अच्छा नहीं लगता तो तो आरे यार आप छोड़के जाना पड़ेगा पर क्या करें कहते हैं संसार की रीती यही है फिर से मिलने के लिए एक बार बिछणना तो पड़ेगा तो चलिए फिर से यानि परसों बुद्धवार के दिन फिर से क्लास करने के लिए अभी हम विदा लेते हैं गुड़ झाल झाल